हालो दोस्तो आपका श्वागत है सेंस लागन में दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं mathematics के बारे में mathematics का जो important formula है जो आपके one attendant के point of view से important हो सकता है क्योंकि matrix label का इसमें बुला गया है कि matrix level का push रखता है syllabus है ना तो चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले में आपर बात करूंगा यह हमारा square है ठीक है square ठीक है इसको हम हिंदी में work बोलते हैं work ठीक है तो इसका क्या क्या formula हो सकता है उस चीज को मैं बताने की कोसित करूंगा देखिए perimeter of square ठीक है इसको हम बोलते है work की perimeter में perimeter होता है ठीक है इसका formula हो जाएगा 4a है यह side है a यह भी side a यह भी side a और यह side a यह सभी side क्या होते हैं वो जाब बराबर होते हैं तो यह 4a हो जाएगा ठीक है में perimeter में सब का जोड है ना यह हो जाएगा basic में information दे रहा हूं में detail में यहां पर नहीं बता रहा हूं ठीक है इसके बाद अगर हम इसका area बताएं आपको है square का area तो क्या हो जाएगा a into a a square ठीक है means एक दो side को multiply कर देंगे तो area आ जाता है ठीक है उसके बाद इसका diagonal लिखा लेंगे ठीक है विकर्ण आप सुने होंगे diagonal है ना तो square का जो diagonal होता है diagonal diagonal होता है root 2a आप ठीक है यह formula बहुत important आपके लिए इसके बाद हम बात करेंगे rectangle का ठीक है rectangle में ठीक है यह one था यह two rectangle का बात करेंगे rectangle में यह length होता है और यह breadth होता है ठीक है लंबाई और यह चोड़ाई ठीक है दीक है यह length और यह length बराबर होता है यह breadth और यह breadth बराबर होता है ठीक है तो इसका भी हमको क्या देखना है पेरिमिटर देखना है, रेक्टेंगल को हम क्या बोते हैं, आयत, है ना, रेक्टेंगल, इसको हम आयत बोलते हैं हंदी में, आयत, ठीक है, इसका पेरिमिटर लिकालना है, पेरिमिटर कितना होता है, पेरिमिटर कितना होता है, तू एल पलस बी, तू एल पलस बी होता है, क्य इतने भी 4 तरफ जितना भी होता है उसको जोडना होता है ठीक है अगर हम इसका एरिया लिका लेंगी एरिया लिका लेंगे तो मेरा लेन्ग और यह B को मॉर्टिप्लाई कर देना है L into B को मुल्टिप्लाई कर देंगे हमारा यह आंसर आ जाएगा तो यह चीज आप सीख है, बहुत common formula है, जो exam में पूछे जा सकते हैं CIP में, इससे base question भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है, तो इसके बाद, अगर हम बात करेंगे, ठीक है, trigonometry के formula के बात करेंगे, ठीक है, तो देखे, सबसे पहले मेरा एक triangle हम ट्रो करेंगे यहाँ पर, ठीक है, A, B and C, यह 90 degree हमें साहब होगा, ठीक है, यह 45 हो सकता है, यह 45 हो सकता है, यह 30 हो सकता है, और यह 60 हो सकता है, इसमें कुछ भी हो सकता है, बड़, इसमें क्या होते हैं, कुछ इसके points होते हैं, इ ठीक है, पेल थीटा आपने पढ़ा होगा, ठीक है, इसके बाद कोस्के थीटा पढ़ा होगा आपने, इसके बाद सेख थीटा पढ़ा होगा आपने, इसके बाद आपने कोट थीटा पढ़ा होगा, ठीक है, सबके आप तो value पढ़े होगे, सबके आपके formula आप पढ़े होगे तो देखिए, सबसे पहले कोई भी रेंगल होता है, इसको हम P मानते हैं, इसको B इसको H मानते हैं ठीक है, Perpendicular Base Hypotaneous यह Lum होता है, घंदी में Lum ठीक है, यह दहार होता है और यह Corn होता है ठीक है, तो यह प्रिमुलार याद रपना पड़ेगा जिस देखें, sin theta का formula होता है, long by curve means p by h, sin theta का हो जाएगा p by h, ठीक है, यह formula हो जाएगा, ठीक है, अगर हम cos theta की बात करेंगे, cos theta क्या होता है, b by h, ठीक है, अगर हम 10 theta की बात करेंगे, तो P by P यह formula होता है ठीक है अगर हम Cosec छीता की बात करें let's check Cosec का Ilta Cosec होता है मतरा Sine का Cosec होता है और Cosec का Ilta Seq होता है और Tene का Ilta क्या होता है Porf होता है ठीक है तो देखिए अगर Sine P by H है तो Cosec क्या हो जाएगा H by P उल्टा हो जाएगा, नीचे वाला उपर और उपर वाला नीचे हो जाता है, ठीक है, इसके बाद, अगर हम सेट ठीटा का देखेंगे, सेट ठीटा का, तो ये नीचे वाला उपर हो जाएगा, और उपर वाला नीचे, ठीक है, अब इसका उल्टा ये होता है, तो ये क्या हो बी उपर हो जाएगा और पी नीचे हो जाएगा ठीक है यह फर्मूला आप समझ गया होंगे ठीक है इसके बाद इसका कुछ वेल्यू होता है सबसे पहले आपको करना क्या है जीरो डिगरी है ठीक है आपको 30 डिगरी है 45 डिगरी है 60 डिगरी है इसके बाद आपका 90 डिगरी इस सब के आपको वेल्यू भी जानना पड़ता है ठीक है तो देखें यहां पर क्या है साइन ठीटा है ठीक है यहां पर कोश ठीटा है यहां पर आपका 10 ठीटा है यहां पर आपका कोश ठीटा है इसका यहां पर आपका कोश ठीटा है है उस सब चीश आप तो फोड़ा स ac jjannina पड़ेगा है मैस के लिए को मैस के लिए ALL c देखे डिगर का 0 वेले हुथ साइना स Experimental हेली का बैदन है हुथ अगर एध्या पाते केलेंगे आध्य Ilka ौम्वा 2 होता है और sin 45 degree का 1 by root 2 होता है ठीक है अगर Sin 60 degree का root 3 by 2 होता है और Sin 90 degree का 1 होता है डेंदुट ठीक है यह चीड़ आपको जानना है suspect zero degree का 1 होता है का if we just run такие goal of course study degree का root 3 text 2 होगा ठीक है और 45 का 1 by root 2 होगा ठीक है कोस 60 degree का 1 by 2 होता है और कोस 90 degree का 0 होता है ठीक है कोई 10 30 degree का 10 30 degree का क्या होता है है ना 0 degree का 0 होता है ठीक है उसके बाद 30 degree का कितना होता है 30 degree का होता है 1 by root 3 और 45 का 1 होता है 60 degree का हो जाता है root 3 और 90 degree का infinity हो जाता है undefined उसको हम परिवासित नहीं करता है define नहीं करता है अब कोसे degree का देखेंगे sine और कोसे उल्टा होता है ठीक है इसी अब याद रखिएगा तो देखिए तो sine theta 0 degree हो है तो कोसे 0 degree क्या हो जाएगा infinity हो जाएगा इसको हम define नहीं कर पाएगे उसके बाद sine 30 degree क्या होगा याँपर 1 by 2 है इसका उल्टा 2 हो जाएगा अगर हम कोसे 45 degree की बाद 1 by root 2 होता है sine का तो इसका उल्टा हो जाता है ये root 2 हो जाएगा ठीक है और sine 60 कोसे 60 degree कितना हो जाएगा 2 by root 3 उल्टा उसका ठीक है उसके बाद sine 90 degree एक बेल होता है तो कोसे 90 degree कितना हो जाएगा ये भी 1 हो जाएगा ठीक है सेख का कितना होगा कोस का उल्टा सेख होता है तो जब 0 degree 1 होता है तो सेख का भी 1 हो जाएगा और 30 degree कितना होगा, 30 degree होगा, 2 by root 3 हो जाएगा, चीक है, और 45 degree कितना होगा, root 2 हो जाएगा, चीक है, और 60 कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, चीक है, और 90 कितना हो जाएगा, 90 से का infinity हो जाएगा, क्योंकि इसका 0 हो रहाता, तो यह infinity हो जाएगा, कोट का अगर हम बात करेंगे, तो कोट का इसका उल्टा है तो 10 का 0 हो रहा था 0 degree तो कोट का infinity हो जाएगा ठीक है अगर 30 degree का हम बात करेंगे 30 degree कितना हो रहा था यह root 3 हो जाएगा ठीक है अगर हम बात करेंगे 45 तो यह 1 ही रहेगा यह बेसिक फर्मूला था इसके साथ अगर हम एक और फर्मूला अगर आपको इसमें बताने कोसिस करेंगे देखिये इसमें सब में देखो यह क्या होता है इसका वेलू देगा पी का वेलू देदेगा बी का वेलू देदेगा तो तीनों में से किसी एक का वेलू को छोड़ द आपको देखिए अगर आपको h लिकालना होगा तो h का फॉर्मूला जो होता है p² पलस b² ठीक है तो यह स्कॉर है इसको हम रूट में कर देंगे तो इतना हो जाएगा p² पलस b² ठीक है तो यह लिकल जाएगा जो यहाँ पर हाइपोटेनस करने है इससे h लिकल जाता है ठीक है आप इसके वहलू रख दीजिएगा इसका और इसका वहलू आंसर आ जाएगा ठीक है अगर आप चाहते हैं तो इसका मैं क्लास भी ले आऊंगा इसमें कोई दिकत नहीं है ठीक है बटी चोटा विडियो करने के चलते मैं इससे फॉर्मूला से बता रहा हूँ ठीक है इसके बाद अगर हमसे हमको पी लिकालना है से पी अगर लिकालना है तो हो जाएगा एक स्कॉयर माइनस बी स्कॉयर ठीक है रूट कर देंगे इसको तो हो जाएगा एक स्कॉयर माइनस बी स्कॉयर इससे पी लिकालना है ठीक है अगर हम बात करेंगे बी लिकालने की बात करेंगे तो B square equal to H square minus P square और इसको root कर देंगे तो हो जाएगा H square minus P square इससे लिए कर जाएगा है इसके बाद अगर कुछ और important formula जो होते हैं मैं उसको बता रहा हूँ चलिए देखते हैं अलगेबरा कुछ formula होते हैं उसको मैं बतानी को तिसकर रहा हूँ देखें A plus B का whole square आप याद रखेंगे A square plus B square plus 2AB ये किलिए होना चाहिए आपको A minus B का whole square आप याद रखेंगे A square plus B square minus 2AB ये किलिए आपको होना चाहिए छीक है इसके बाद इसके बाद देखें एक और formula इसका होता है A plus B का एक और formula होता है वो भी आप याद रखेंगे इसका होता है a minus b का whole square है ना और यह plus 4ab यह जी आप याद रखेंगे ठीक है इसके बाद a minus b का whole square होता है ठीक है तो a plus b plus sorry minus 4ab याद रखेंगे यह होता है ठीक है यह formula होता है ठीक है उसके बाद अगर आप केकी और देखेंगे तो इसके बाद अगर हम देखेंगे देखें ए पलस b का whole square माइनर इसका whole square हम करेंगे तो इतना हो जाएगा 4ab ठीक है 4ab हो जाएगा ठीक है और a plus b का whole square plus a minus b अगर हम करेंगे तो इतना हो जाएगा 2a square plus b square यह formula हो जाएगा ठीक है इसके बाद इसके बाद अगर हम बात करेंगे यहां पर और एक फर्मूला और होता है जिसे देखिए A square minus B square इसका एक फर्मूला एक होता है A plus B equal to A minus B यह भी एक फर्मूला होता है आप यह भी याद कर सकते हैं तो यह काफी important फर्मूला होते हैं जो आपको metric level exam में देखने को मिल सकते हैं ठीक है तो आई होग आप इस सारे फर्मूला का screenshot ले ले जो आपको काफी help करेगा चीक है और इस तरह से अगर आपको और भी जाएगे तो आप definitely comment करेंगे comment section में चलिए thank you